अजय तो अजय को अजय तो इसा करूंगा और वो एक्दम शैटर हो जाता है जब टूट जाता है तो कितना सदमा बैट्टा और आदमी को सब पागल हो जाता है उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ तो यह जो पेशन्ट है यह उसका एक मिसाल है तो यह आपका स्वागत है मेरा नाम एक आप्टर धीपर केड़े कर में मनोभीकार सेक्सरोग सम्मोहन तथा वेसरमुत अग्यों महाराष्ट में अकुला में प्रैट्रिस करता हू यह पेशन्ट जो है मैं आपको बता रहा हूँ यह उसको साओधी अरेविया जाना था और कोई कारण से उसका जो आइडेंटिटी कार्ड जो था आइडी कार्ड उसका फोटो और यह खुद यह मैच ने हो रहा था कुछ तो भी प्राबलेम आ गया उसको रिफ्यूस कर दि बाञा वे हैं आपको बाखे चरना बाजिए और तो कशो के ने मुड़िए यह रहा था जा है इड्मिड है अभी उसको हमने दावाई दिया शॉक्टिटमेंट दिया तो कि साल भर से उसको दावाई देके भी कोई फाइदा नहीं हो रहा था शॉक्त ही फरक पड़ा और उसके पिता जी बहुत खुश है कि अभी नहीं अभी जाके काम कर सकता है करेके देखिये इसका मैं आपको वीडियो बता रहा हो यह है आपके पेशेंट तो यह बता यह कि इनको क्या हो गया था इनको क्या तकलिप थी यह इसने टेंशन लिया था दिमाट पर हाँ टेंशन लिया था हाँ क्या टेंशन लिया था यह जैसा भायर देश भेजने का सावस्कूर हाँद्या साओ तुमने आतम बाद भाद भाद में फोटो में फरक गिर गाता तो बात में क्या हो गया बात में उसने जैसा क्यान सालोग आओ इसने बोले ही हमको आउ जैसा टेंशन लिया तो क्या तक्लीफ थी पहुत तुन अभो जासा हाथ को लुट गए गया थे उसके बादे फिर मनी बढभुडा बतला है यcely वा चार छे महने रहे चार ये भी मह मतलब चार काने वी कर रहा है अझा तो फिर बहुत रखै तो ये है папे को स्थराफिन अपी आप मतलब कर से कहा है की अबात में नुका distress कम ए एप拿 पना जीवन गाठा फी शक्ता है ये लोगों को पता ही नहीं कि ऐसा कुछ कुछ इलाज हो सकता है नो歷क रखना मर्याशन का ऊचा निद्द कि लोगों को ऐसा दिमाज में कि शॉक टीटमेंट मतलब बूरा है, शॉक टीटमेंट से खराब हो जाता है, खराबी हो जाती है, ऐसा कुछ भी नहीं है, जब वो कोई पेशन्ट रेस्पॉंड नहीं करता है दबाईयों को, गोलियों को, तो हमारे पास में शॉक टीटमेंट जिसमें उसको धिरे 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 अच्छा होने रखता है और वो काफी अच्छा हो जाता है क्लियरली कंप्लीटली नॉर्मल वो हो जाता है तो ये वीडियो आप लोगों को शेर करो ताकि लोगों के दिमाग में शाक ट्रीटमिंग गलत फिमी जो है वो दूर हो जाएंगी लोग घर में पेशन को रख देते हैं कि ने भी इसका कुछ होने वाला नहीं है जिसमें पेशन खुदकुशी भी कर सकता है तो इसका एलाज यदी हो गया है तो उनका जीवन वो नर्मल जी सकते है झाल झाल